नमस्कार दोस्तों, मैं मृत्युंजय आपका स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल SATHIK PARAMARSH में। और देखिए, बहुत सारे लोगों का हमारे पास जो है क्वेश्चन लगातार आ रहा था कि वेस्ट बंगाल से रिलेटेड जो एरियाज़ है जहाँ पे फूल झाड़ू का घास मिलता है, तो वहाँ से रिलेटेड किसी कंपनी का या किसी Sourcing का जगह बताइए जहाँ से बातचीत करके या मान लीजिए जाके देख के चीज़ों को लिया जा सके या काम किया जा सके। तो आज इसी के बारे में हम लोग एक कंपनी का बारे में डिटेल्स बताने वाले हैं। देखिए, इस कंपनी से हमारा कोई लेना देना नहीं है और ना ही हम किसी फाइनेंशियल टर्म्स या किसी फाइनेंशियल इशू में इस कंपनी के साथ जुड़े हुए हैं। बस आप लोगों की डिमांड पे और आप लोगों की रिक्वायरमेंट के अनुसार ये वीडियो हम लोग लाए हैं आप लोगों के लिए। तो देखिए, अगर वेस्ट बंगाल से आप फूल झाड़ू का बिजनेस करना चाहते हैं या फूल झाड़ू का जो रॉ मटेरियल है वो लेना चाहते हैं, तो सबसे ज़्यादा जो इसका रॉ मटेरियल है वो आप समझिए तो दार्जिलिंग एरिया में मिलता है। यानी दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट हो गया, कलिंगपोंग हो गया और साथ में लगा हुआ आपका जयगांव और भूटान। भूटान में भी ये काफ़ी ये घास होता है, तो वहाँ से आप चाहें तो Sourcing कर सकते हैं। तो देखिए, वहाँ पे भी क्या होता है, इस तरीके से मान लीजिए लोग पहले जो किसान होते हैं वो इनकी कटाई करते हैं और कटाई करके इस तरीके से खाली जगह में इनको इकट्ठा करते हैं, इनको सुखाया जाता है और सुखाने के बाद इनको जो भी इनसे मान लीजिए कांटेक्ट करते हैं या जहाँ भी इनको सप्लाई देना है वैसे जगहों पे ये लोग सप्लाई देते हैं। तो इस तरीके से देखिए ये घास को सुखाया जाता है और क्वालिटी यहाँ की भी ठीक ठाक होती है और यहाँ मार्केट में बहुत ज़्यादा ये भी चलता है। और जब ये सूख जाता है तो देखिए ये घास इस तरीके से दिखता है और जब ये पेड़ होता है तो देखिए इस तरीके से ये जंगल दिखता है। तो देखिए ये दो सप्लायर हैं, ये लोग इनकी कंपनी है जो वहाँ से ये घास को सप्लाई करते हैं। यानी ये लोग क्या करते हैं कि सीज़न में पहले से ही जो गांव वाले हैं उनको एडवांस पैसा देके बुकिंग करके अपना चीज़ रिजर्व कर लेते हैं कि कितने पैसे में वो ख़रीदेंगे नहीं ख़रीदेंगे। और इसके बाद फिर जब इसका सीज़न आता है तो फिर ये लोग इसको कटवा के और निकलवाते हैं। इनका नाम देखिए नंदलाल प्रसाद और ब्रिज किशोर प्रसाद। नंबर भी आपको दिख रहा है दोस्तों। ये लोग देखिए मेनली आपका ब्रूम मर्चेंट और कमीशन एजेंट, यानी सिक्किम, कलिंगपोंग, आसाम, ये तीन जगह का जो घास है यहाँ से ये लोग काम करते हैं। और ये देखिए इनका एड्रेस भी दिया हुआ है प्रधान नगर सिलीगुड़ी में। तो आप लोग चाहें तो सबसे बेस्ट तरीका होगा कि आप इनके ये ऑफिस में जाएं, ऑफिस में जाके इनसे मिलें, पहले देखें चीज़ों को, समझें और उसके बाद अगर आपको ठीक लगे, आपको रेट ठीक लगे, काम ठीक लगे, काम करने का तरीका ठीक लगे, तो फिर जाके आप किसी के साथ भी काम कीजिए। क्योंकि देखना ना देखना, इन्फॉर्मेशन देना हमारा काम है, मगर जाके चीज़ों को देखना, समझना, पेमेंट के बारे में समझना, एग्रीमेंट करना, बिजनेस टर्म्स का एग्रीमेंट करना, ये सब आपका खुद का पर्सनल चीज़ होता है। तो उसमें हम लोगों को जोड़ के कोई फ़ायदा नहीं होता है। अगर उसका हम लोग कंसल्टिंग करते हैं तो अलग बात है। तो इस तरीके से आप काम कर सकते हैं। देखिए ये जब ये पौधे के रूप में होता है, जब कटा नहीं होता है तो इस तरीके से इसका घास होता है, क्योंकि ये चीज़ बहुत सारे लोगों ने नहीं देखा है, इसलिए हमने दिखाने की कोशिश की है। और इसका प्राइस का भी एक आइडिया दे दें आपको कि ये जो घास है सीज़न में, यानी जब इसका सीज़न होता है, खासकर अभी आपका जनवरी फरवरी में इसका कटिंग होगा, तो फिर उस समय मान लीजिए hundred rupees, hundred five rupees ये केजी के अनुसार मिलता है। और बाद में जब ऑफ सीजन होता है तो यही चीज़ आपका एक सौ चालीस, एक सौ पचास, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी चला जाता है। तो इसमें थोड़ा कॉस्टिंग भी है, क्योंकि मान लीजिए लेबर लगाना पड़ता है, कटाई कराना पड़ता है, सुखाना पड़ता है, और जो होलसेलर है वो भी तो थोड़ा बहुत मार्जिन रख के फिर आपका काम करेगा। मगर सिलीगुड़ी बोलिए या आसाम बोलिए, दोनों से ही पूरा इंडिया में हर एक जगह ट्रांसपोर्टेशन जाता है और कहीं भी माल जा सकता है और अवेलेबल है। तो अगर आप भी इसका Sourcing देख रहे थे तो हमने एक कोशिश की छोटी सी कि Sourcing आपको दिखाया जाए, बताया जाए, जो पूरी जानकारी आपको दिखाई बताई। अब आप आगे आपकी मर्जी, आप चाहें तो इनसे कांटेक्ट करें ना करें। और मेरा तो कहना है कि पहले कांटेक्ट कीजिए, जाइए, मिलिए, देखिए और ठीक लगे तो फिर काम कीजिए। ये नहीं कि घर बैठे पैसा भेज दिया और जब कुछ हो जाए तो फिर बोलो कि सर आपने बोला था, नंबर दिया था तो हमने तो पैसा भेज दिया। पैसे के किसी भी चीज़ में हम लोग नहीं हैं, क्योंकि जो भी हो, कितना भी भरोसे का आदमी हो, आप पहले जाइए, देखिए, समझिए, फिर काम कीजिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नमस्कार।